Hello everyone, welcome back to the channel. आज के इस वीडियो में हम Class 5th के chapter 10 का फर्स्ट page करने वाले हैं। इसमें हमें tenths एंड hundredths के बारे में बताया गया है इस चैप्टर के अंदर। बट आज हम इसका जो फर्स्ट page करने वाले हैं उसमें कुछ मेजर से रिलेटेड पॉइंट्स हैं कि किस तरीके से हमें मेजर करना होता है किसी भी चीज़ को, सेंटीमीटर एंड मिलीमीटर में आपस में क्या रिलेशन होता है, इससे रिलेटेड पॉइंट्स हैं इसके फर्स्ट page के अंदर। जो इसी से रिलेटेड हमने एक वीडियो, अ, पहले भी बनाया था जो स्केल से रिलेटेड था, यानी कि स्केल में किस तरीके से सेंटीमीटर और मिलीमीटर को मेजर किया जाता है। वो वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के साथ शेयर कर दूंगी, जिससे आपको आइडिया लग जाएगा स्केल से मेजर कैसे करते हैं, सो that इसका जो फर्स्ट page है आप लोगों के लिए समझना और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा। सो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
Tenths एंड Hundredths, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये होता क्या है। ये हमारे प्लेसेस होते हैं, जैसे कि अब तक हम प्लेसेस पढ़ के आए हैं वंस, टेंस, Hundredths, थाउजेंड्स, उसी तरीके से ये भी हमारे प्लेसेस होते हैं tenths एंड Hundredths. ये लेकिन जो प्लेसेस होते हैं ये जब हमारे यूज़ किए जाते हैं जब हम डेसिमल नंबर्स की बात करते हैं। जैसे मान लीजिए कोई एक डेसिमल नंबर है हमारे पास 236.47, तो इसमें जो हमारे डेसिमल के राइट हैंड साइड पर नंबर्स जाएंगे ना, ये होते हैं हमारे tenths, Hundredths, और इसके अभी आगे भी अगर कोई जाता है तो वो थाउजेंथ होता है। इसमें टी एच जो है वो लगता है, टी एच का साउंड आता है, और जो हमारे डेसिमल के लेफ्ट साइड पर होते हैं वो नॉर्मली होते हैं वंस, टेंस, Hundredths, इस तरीके से। सो सिर्फ डेसिमल वाले नंबर्स ऐसे होंगे जिसमें हमारे डेसिमल के राइट हैंड साइड वाले होते हैं tenths एंड Hundredths. अब इसी का एक चैप्टर है Class 5th में, उसका है हमारा ये page नंबर 1। ये है हमारा tenths एंड Hundredths पर ही चैप्टर है ये हमारा। इसमें हमें क्या करना है, फर्स्ट page पे क्या पूछा गया है हमसे, What was the length of the smallest pencil you have used? कौन सी पेंसिल है सबसे स्मॉलेस्ट जो आज तक में अब भी आपने यूज़ करी हो, कभी भी यूज़ करी हो, सबसे छोटी पेंसिल कितने साइज़ की होगी।
सिर्फ एक गेस देना है, एग्जैक्टली तो हमने नहीं नापा होगा, नहीं चेक किया होगा उस टाइमिंग पर, सिर्फ एक गेस लेना है तो उसमें हम बोल सकते हैं हो सकता है टू सेंटीमीटर या टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर इतने तक की पेंसिल यूज़ की होगी, because उससे छोटी भी पेंसिल क्या यूज़ किया होगा किसी ने। जैसे ये है हमारा स्केल। स्केल में मैंने लास्ट एक वीडियो में आपको बताया था किस तरीके से मेजर किया जाता है, कैसे हम किसी भी चीज़ को मेजर करते हैं या लाइन को ड्रॉ करते हैं। सो, अगर हम ये गेस कर रहे हैं कि टू सेंटीमीटर की मान लीजिए हमने पेंसिल यूज़ करी है, तो इट मीन्स वो यहाँ से यहाँ तक की इतनी पेंसिल होगी जो हमने यूज़ की होगी स्मॉलेस्ट। इससे छोटी भी पेंसिल कोई क्या यूज़ करेगा। तो ये सिर्फ एक गेस है कि हमने कभी यूज़ करी है इतनी। Next, how long is this pencil, guess centimetres में। ये एक पेंसिल दी हुई है, जस्ट गेस करना है कि ये कितनी होगी। एक गेस लेना है तो हम मान लेते हैं थ्री सेंटीमीटर होगी। एग्जैक्ट नहीं दे रहे हैं हम, सिर्फ एक गेस कर रहे हैं हम। अब क्या करना है, इसे मेजर करना है। We can see that Anju use the lens to make it look bigger. Anju ने क्या किया, ये है अंजू, इसने क्या किया, जूम करके, मतलब ग्लास से, मैग्नीफाइंग ग्लास से जूम करके इसने क्या किया है, यहाँ पर इसको मेजर किया है पेंसिल को। जब इसने पेंसिल को मेजर किया तो यहाँ क्या पता चला कि ये थ्री पॉइंट से ज़्यादा है। कितना, one two three four five six. तो इसका मतलब ये हुआ कि ये थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर है, जिसको हम ये भी कह सकते हैं three centimetre and six millimetre. Centimetre and millimetre का कुछ पार्ट मैंने लास्ट वीडियो में भी करवाया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि स्केल के अंदर कौन से सेंटीमीटर्स होते हैं और कौन से मिलीमीटर्स होते हैं। सो, अब बात करते हैं आगे। It is more than three centimetre, तो ये थ्री सेंटीमीटर से ज़्यादा आ गया। हमने जो गेस किया था वो थ्री सेंटीमीटर किया था, बट एक्चुअल में ये उससे बड़ा है। Next, here one centimetre has ten equal parts, so each part is one tenth of centimetre. एक सेंटीमीटर के जो अंदर है वो टेन पार्ट्स होते हैं। यहाँ पे इसके बीच में जो ये पार्ट्स हैं ना, जो पार्टीशंस किए हुए, ये टेन पार्ट्स हैं। उसी तरीके से इस ज़ीरो से लेके ये वन तक मिला के यहाँ पे ये सारी लाइंस मिला के टेन लाइंस हैं। तो ये हर एक लाइन जो है छोटी वाली, ये वन एम एम की लाइन होती है, वन मिलीमीटर की लाइन होती है। इसको बोलते हैं मिलीमीटर, ये छोटी वाली लाइंस को।
One tenth of the centimetre is called one millimetre. जो एक सेंटीमीटर का वन टेंथ होता है, यानी कि एक हिस्सा होता है पूरे उसका, ये एक मिलीमीटर का हिस्सा है। ठीक है, इसी तरीके से ये जो स्केल है इसके अंदर ये फर्स्ट लाइन हमारी वन एम एम है, सेकंड टू एम एम, फिर थ्री एम एम, इस तरीके से ये हमारी मिलीमीटर्स जो है वो शो करते हैं। अब यहाँ पर आ जाती है एक छोटी सी ant, see I am three millimetre long. ये कहती है कि मैं थ्री मिलीमीटर लॉन्ग हूँ। कैसे? अब देखो यहाँ से जब हमने इसे मेजर किया तो सिर्फ ये वन टू थ्री, ये थ्री लाइंस ही जो है वो कवर कर रही है। सो ये थ्री मिलीमीटर की इसकी लेंथ है, मतलब ये इतनी बड़ी है। नेक्स्ट आ जाती है यहाँ पे, but I am longer seven tenth of the centimetre और कितना मिलीमीटर? इसने बोला मैं सेवन टेंथ ऑफ सेंटीमीटर हूँ। सेवन टेंथ ऑफ सेंटीमीटर का मतलब ये होता है कि ये सेवन पॉइंट है, पॉइंट सेवन, यानी कि एक सेंटीमीटर से छोटी है, बट उस दस हिस्सों में से सात हिस्सों की लाइनों में ये आ रही है। जैसे यहाँ पे जब हमने मेजर किया one two three four five six seven, इसने ये सेवन लाइंस जो है वो कवर की है। सो इसका मतलब ये हुआ कि ये सेवन मिलीमीटर है, जिसको हम यहाँ पे सेवन मिलीमीटर लिख सकते हैं, या फिर इसको हम ज़ीरो पॉइंट सेवन सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं, क्योंकि ये एक सेंटीमीटर से कम है, पॉइंट में आएगा zero point seven. We also call one tenth of the centimetre as zero point one centimetre. हम वन टेंथ ऑफ सेंटीमीटर को ज़ीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर बोलते हैं, जो कि मैंने यहाँ पे अभी आपको बताया कि हम सेवन मिलीमीटर को ज़ीरो पॉइंट सेवन सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं। We read it as zero point one centimetre. अब जब हम यहाँ इसको पढ़ेंगे तो ये पढ़ेंगे ज़ीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर। उसी तरीके से जब हम इसको यहाँ पढ़ेंगे तो हम पढ़ेंगे zero point seven centimetre. So one millimetre is the same as zero point one centimetre. So एक मिलीमीटर जो होता है वो ज़ीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर के इक्वल होता है। इसको लिखने के दो तरीके हैं, या तो हम डायरेक्टली वन मिलीमीटर लिख सकते हैं या फिर हम ज़ीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर लिख सकते हैं।